हेलो भाइयों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। इस वीडियो में बात करेंगे जो आज के दिन श्रीलंका और जो इंडिया के बीच में ओडीआई सीरीज चल रही है उसका तीसरा और आखिरी मुकाबला खेला जाएगा और ये मुकाबला इंडिया टीम के लिए जीतना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज वो सीरीज हार जाएंगे। तो काफ़ी अच्छा मैच होने वाला है। सेकंड ओडीआई के आपको पता है भाई कितना गजब का रिजल्ट रहा था, आपको पता होगा जेफरी वैंडरसिस जिसका सिर्फ सिलेक्शन रेट 10% था, वो बंदा मैंने आपको स्मॉल लीग में लेके दिया था और उस बंदे ने अपन को वन साइडेड विनिंग करवाई थी। लगभग मैं 200 पॉइंट के डिफरेंस से यहाँ पर लास्ट में जीता हूं। तो कुछ उसी प्रकार की कोशिश आज के मैच में रहेगी। सारी कंडीशंस आपको बताऊंगा, बस आपको करना कुछ नहीं है, वीडियो अच्छे से समझना है, आपको एक एक चीज यहाँ पर क्लियर हो जाएगी। तो बिना देरी के वीडियो करते हैं शुरू। मुकाबला जो है देखो स्टार्ट होगा ढाई बजे और मैच जो है ना सेम वेन्यू पर खेला जाएगा, आर प्रेमादासा स्टेडियम कोलंबो पे, जहां पर अब तक के सारे मैचेस इस सीरीज के खेले गए हैं। सबसे जरूरी चीज क्या रहेगी, देखो इस मैच में ना टॉस बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आपका टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन में पहले comment में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको टॉप पर पिन किया हुआ मिल जाएगा। तो दोनों जगह से जाकर आप आसानी के साथ टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन यहाँ पर कर सकते हो। अब बात कर लेते हैं सबसे पहले पिच रिपोर्ट की। तो जो लास्ट सात मैच इन दोनों टीमों के बीच में हुए, जो कंप्लीट हुए हैं, उसमें से छह जीते इंडिया ने और एक जीता है श्रीलंका ने। इस वेन्यू के रिकॉर्ड की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर देखो इस सीरीज में दो मैच हुए हैं, एक जीता है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और दूसरा मैच यहाँ पर टाई रहा था। अब देखो जो दो मैच यहाँ पर हुए ना इस सीरीज में, उसमें आप देखो फर्स्ट इनिंग में पांच विकेट फास्ट को, स्पिनर्स को दस विकेट है। सेकंड इनिंग में फास्ट को एक ही विकेट है। सेकंड इनिंग में आप ध्यान से देखो फास्ट बॉलर को मात्र एक विकेट है और स्पिनर्स को अठारह विकेट है। तो सीधी सीधी बात है भाई कि सेकंड इनिंग में स्पिनर्स और ज्यादा गेम में आ रहे हैं। विकेट जो है स्पिनर्स को बहुत ज्यादा हेल्प कर रहा है। एवरेज स्कोर यहाँ पर 230 के समथिंग आप मान के चलो, इससे कम ही आपको देखने को मिलेगा, ज्यादा स्कोर मिलने के चांसेस कम है। अब देखो इंडिया की तरफ से लास्ट मैच में ओपन किया गिल, फिर आए रोहित शर्मा, विराट कोहली, शिवम दुबे, अक्षर पटेल, श्रेयस अय्यर, लोकेश राहुल, वॉशिंगटन सुंदर, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज और अर्शदीप सिंह। तो ये इंडिया टीम का लास्ट मैच में प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। अब यहाँ पर इन सभी प्लेयर्स के इसी बैटिंग ऑर्डर के साथ में अपन स्टैट्स देखेंगे। तो देखो शुभमन गिल पहले में 16 रन किए, एक ओवर डाला, विकेट है, दूसरे में 35 रन किए। गिल थोड़ा सा स्लो खेल रहे हैं, लेकिन एक पॉइंट गिल के फेवर में ये जाता है कि पावर प्ले में बैटिंग करने आता है और पावर प्ले में रन स्कोर कर सकता है। देखो हेड टू हेड में आठ मैच में तीन सौ छियानवे रन जीरो विकेट है, वेन्यू पर छह मैच में दो सौ छिहत्तर जीरो विकेट है। रिकॉर्ड तो बहुत बढ़िया है और प्लेयर भी बहुत बढ़िया है। रोहित का भाई बताने की जरूरत नहीं, कमाल के फॉर्म में अट्ठावन और चौंसठ की दो बहुत तगड़ी नोक इसने खेल दी है और बहुत अच्छे टच में लग रहा है। मतलब पूरी टीम, जो दोनों टीमों के प्लेयर है ना बाईस, उसमें सबसे अच्छी बैटिंग कोई कर रहा है तो वो रोहित शर्मा है। इसके नाम हेड टू हेड में चौवन मैच में उन्नीस सौ छियासी रन, वेन्यू पर पंद्रह मैच में चार सौ सत्ताईस रन। विराट कोहली पहले में चौबीस, दूसरे में चौदह है। विराट कोहली ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे अगर इंडिया पहले बैटिंग करता है तब, क्योंकि फिर ये काम आएंगे, बहुत अच्छा स्कोर भी आपको बनाते नजर आएंगे। हेड टू हेड में पचपन मैच में छब्बीस सौ बत्तीस रन, वेन्यू पर तेरह मैच में छह सौ बयासी रन। शिवम दुबे पहले में पच्चीस से एक विकेट, दूसरे में जीरो जीरो विकेट है। बॉलिंग इनको बहुत कम मिल रही है और बैटिंग से इनका स्पिन के सामने भी बहुत तगड़ा स्ट्रगल देखा गया है। हेड टू हेड और वेन्यू पर दो मैच में पच्चीस एक विकेट है। अक्षर पटेल पहले में तैंतीस दो विकेट, दूसरे में चौवालीस एक विकेट है। कैप्टनसी के सबसे अच्छे चॉइस रहेंगे अक्षर पटेल, क्योंकि पूरे दस ओवर भी डाल रहे हैं, साथ के साथ में आपको बैटिंग भी ज्यादातर टॉप सिक्स में दे देंगे ये। हेड टू हेड में पंद्रह मैच में एक सौ बहत्तर इक्कीस विकेट है, वेन्यू पर पांच में एक सौ पैंतालीस पांच विकेट है। श्रेयस अय्यर देखो बहुत अच्छा प्लेयर है, लेकिन इस सीरीज में इसका बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं रहा है। वैसे देखा आपने देखा होगा कि ये नंबर चार पे बैटिंग करता है, लेकिन इस सीरीज में या तो नंबर पांच पे आया है, जैसे नंबर लास्ट मैच में नंबर छह पर आया है, तो इसका बैटिंग ऑर्डर फिक्स नहीं रहा है। तेईस और सात है, हेड टू हेड में नौ मैच में तीन सौ अड़सठ, वेन्यू पर दो मैच में तीस है। तो अभी के लिए मैं मान के चल रहा हूं कि इंडिया स्कोर चेस करेगा। उस कंडीशन में मेरे टीम में रहेंगे गिल और रोहित और उसके अलावा अक्षर पटेल। अब देखो, अब आप चाहो तो विराट कोहली को रख सकते हो गिल की जगह, लेकिन मैं गिल को सिर्फ एक ही वजह से रख रहा हूं कि पावर प्ले में आता है, इस वजह से। बाकी विराट कोहली भी बेस्ट चॉइस है मेरे हिसाब से, लेकिन विराट कोहली स्पिन के सामने अभी बहुत तगड़ा स्ट्रगल कर रहे हैं, ये अपन ने लास्ट मैच में भी देखा था। केएल राहुल पहले में इकतीस, दूसरे में जीरो है। हेड टू हेड में तेरह मैच में तीन सौ चालीस, वेन्यू पर सात मैच में दो सौ सात, ये भी काफी नीचे बैटिंग कर रहे हैं। वॉशिंगटन सुंदर पहले में पांच एक विकेट, दूसरे में पंद्रह तीन विकेट। मिस मत करना स्पिनर्स को, तो इस ग्राउंड पे बिल्कुल भी आप मिस मत करना। हेड टू हेड में पांच मैच में बीस रन पांच विकेट, वेन्यू पर तीन मैच में बीस रन चार विकेट। कुलदीप यादव पहले में एक विकेट, दूसरे में सात रन दो विकेट। हेड टू हेड में चौदह मैच में इक्कीस विकेट, वेन्यू पर नौ मैच में सत्रह विकेट। सिराज दो मैच में दो विकेट है, हेड टू हेड में आठ मैच में इक्कीस विकेट, वेन्यू पर पांच मैच में नौ विकेट। अर्शदीप सिंह दो मैच में दो विकेट है, हेड टू हेड और वेन्यू पर दो मैच में दो विकेट है। अब देखो यहां से देखो वॉशिंगटन और कुलदीप को तो आपको रखना ही है, लेकिन अर्शदीप को मैं रखूंगा अगर इंडिया पहले बॉलिंग करता है। अगर इंडिया बाद में बॉलिंग करता है तो मैं अर्शदीप को भी नहीं रखूंगा। फिर मेरी टीम में एक बैट्समैन एक्स्ट्रा हो जाएगा इंडिया का, वो रहेगा विराट कोहली। फिर मेरे टीम में टॉप थ्री आ जाएगा इंडिया का अगर इंडिया पहले बैटिंग करता है। लेकिन अभी मैं मान के चल रहा हूँ कि इंडिया बाद में बैटिंग करेगा, तो उस हिसाब से अर्शदीप मेरी टीम में रहेंगे क्योंकि डेथ के अंदर आते हैं। सिराज को आप चाहो तो रख सकते हो, लेकिन मैं अभी नहीं रखूंगा। बाकी ये बेंच के प्लेयर हैं इंडिया के, चांसेस कम है कि चेंज हो, सिर्फ एक चेंज हो सकता है कि ऋषभ पंत आ जाए केएल राहुल की जगह, बाकी वो भी मेरे को मुश्किल लग रहा है क्योंकि भाई अगर मौका दिया है तो केएल राहुल को पूरा मौका टीम देगी। इंडिया की तरफ से स्टार्टिंग ओवर डालते हैं अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज, अक्षर पटेल। डेथ में आते हैं अर्शदीप सिंह, मोहम्मद सिराज और कुलदीप यादव। अब बात करते हैं श्रीलंका की टीम की।
इनकी टीम की तरफ से लास्ट मैच में ओपन किया पथुम निशंका, अविष्का फर्नांडो, फिर आए कुशल मेंडिस, सदीरा समरविक्रमा, चरित असलंका, जनित लियांगे, दुनित वेल्लालगे, कमिंडू मेंडिस, अकिला धनंजय, जेफरी वैंडरसी और अशिता फर्नांडो। तो ये इनकी टीम का लास्ट मैच के अंदर प्लेइंग इलेवन था विद बैटिंग ऑर्डर। स्टैट्स की बात करें, पहला मैच इनका टाई रहा, दूसरा मैच इनकी टीम जीती है। पथुम निशंका देखो पहले में छप्पन, दूसरे में जीरो है। हेड टू हेड में छह मैच में एक सौ छत्तीस बाईस का एवरेज, वेन्यू पर नौ मैच में दो सौ पिचासी इकतीस का एवरेज है। अविष्का फर्नांडो एक और चालीस है, हेड टू हेड में नौ मैच में दो सौ छियालीस, वेन्यू पर चौदह मैच में चार सौ पैंतीस। कुशल मेंडिस चौदह और तीस है, हेड टू हेड में चौदह मैच में दो सौ चौंसठ, वेन्यू पर बीस मैच में आठ सौ बयालीस। अगर इनकी टीम पहले बैटिंग कर रही है तो कुशल मेंडिस को आप जरूर रखना। सदीरा समरविक्रमा आठ और चौदह बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं, हेड टू हेड में छह मैच में इक्यासी, वेन्यू पर दस मैच में दो सौ तिरानवे। चरित असलंका पहले में चौदह तीन विकेट, दूसरे में पच्चीस तीन विकेट। भाई देखो बैटिंग से फॉर्म में नहीं, लेकिन बंदा बॉलिंग से बहुत तगड़ी फॉर्म में है, बिल्कुल रखना। जनित लियांगे बीस और बारह, हेड टू हेड में दो मैच में बत्तीस, वेन्यू पर पांच में एक सौ इक्यावन है। ये भी उतना इंपॉर्टेंट प्लेयर नहीं है। तो यहाँ से मैं रखूंगा सिर्फ कुशल मेंडिस और चरित असलंका को। पथुम निशंका एक आउटसाइड चॉइस बन सकता है, लेकिन देखो बैटर्स पर मैं इस वेन्यू पर भरोसा ज़्यादा नहीं करूंगा, ये चीज़ आप ध्यान में रखना। दुनित वेल्लालगे भाई बिल्कुल टीम में होना चाहिए, पहले में सड़सठ दो विकेट, दूसरे में उनतालीस जीरो विकेट, हेड टू हेड में सात मैच में एक सौ इक्यानवे सात विकेट, वेन्यू पर नौ मैच में एक सौ बयासी चौदह विकेट। कमिंडू मेंडिस पहला खेला नहीं, दूसरे में चालीस जीरो विकेट है, लेकिन नीचे बैटिंग कर रहा है, ये भी चीज़ आप ध्यान में रखना। हेड टू हेड में लास्ट वाला ही मैच खेला है, वेन्यू पर दो मैच में छप्पन जीरो विकेट है। अकिला धनंजय पहले में सत्रह एक विकेट, दूसरे में पंद्रह जीरो विकेट, हेड टू हेड में दस मैच में पंद्रह विकेट, वेन्यू पर ग्यारह मैच में बीस विकेट। वैंडरसी लास्ट मैच में छह विकेट थे, हेड टू हेड में दो मैच में छह विकेट, वेन्यू पर छह मैच में तेरह विकेट है। आसिता फर्नांडो दो मैच में एक ही विकेट है। तो यहाँ से देखो इंपॉर्टेंट कौन है, दुनित वेल्लालगे, अखिला धनंजय और जेफरी वैंडरसी, तीनों अच्छे बॉलर हैं जिनको आप बिल्कुल मिस मत करना अगर इंडिया सेकंड बैटिंग कर रहा है, जैसा कि अपन मान के चल रहे हैं, क्योंकि सेकंड इनिंग में स्पिन और भी ज्यादा होगा। बाकी ये इनके बेंच के प्लेयर अगर कोई खेलता है तो लास्ट मैच में स्टार्टिंग ओवर डाले थे अशिता फर्नांडो, दुनित वेल्लालगे, अखिला धनंजय। डेथ में आते हैं अशिता फर्नांडो, चरित असलंका और जेफरी वैंडरसी डेथ के अंदर आते हैं। एनालिसिस वाला पार्ट हो चुका है कंप्लीट। उम्मीद करूंगा आपको मेरे जो बताए पॉइंट है वो समझ में आए होंगे। तो आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाओ, फाइनल टीम आपको वहां पर मिलेगी। लास्ट मैच की तरह इस मैच में भी अल्ट्रा क्लीन स्वीप करने की कोशिश अपनी रहेगी। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और comment सेक्शन में पहले comment में टॉप पर पिन किया हुआ आपको मिल जाएगा। फिलहाल के लिए डेमो टीम में मैंने विकेट कीपिंग सेक्शन से रखा है कुशल मेंडिस, रोहित शर्मा, शुभमन गिल, चरित असलंका, अक्षर पटेल, वॉशिंगटन सुंदर, दुनित वेल्लालगे, कुलदीप यादव, अर्शदीप सिंह, अकिला धनंजय, जेफरी वैंडरसी। कैप्टन मेरे Axar Patel, vice captain Dunith Wellalage. Final team मिलेगी टेलीग्राम पे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। वीडियो लास्ट तक देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।